अहो बकियम अरे उनका सवाव कैसा है बकियम बकासुर की बहिन है बकी और उसका नाम है पूतना और पूतना कैसे आई थी वो बगवान को मालने के लिए आई छटे दिन बगवान का जैन्म हो गया ना तो छटे दिन आ गई हो मालने के लिए कैसे बुलेस्तने का हाले पूतना और भगवान को कहां? कि मैं तुमारी मॉसी हूं भगवान का मॉसी? अब मॉसी कहते हैं मुझा जो मासी है दिखने में जिसकी सकल सुरत मा की तरह हो लग दिखुए है मासी मासी बड़ी मॉसी अब गोजने कर दिकान समय बहुत था और अब लोग बोले मॉसी तो मौसी है तो क्यों मासी है और भगवान तो सुच्रे मासी है पर वो बोल लिए मैं मासी नहीं मैं तो मौसी हूँ मैं तो काल कूट लगा के आई हूँ तुमारे लिए और अपने अस्तनों पर काल कूट जहर लगा के आई पूतना और जैसे भगवान के नज़्दी कारिया भगवान ने उसको ऐसा ऐसी गति दी अरे ऐसी गति दी जो अपने मा को दी अर जब मरी ना फूतना तो फूतना के को जब जलाया गया बोले उससे फुस्बू आने लगे चंदन की लकडियों की किसी ने पूछा बया ऐसा कैसा हो गया कि पूछना थी कि काल पर जहर लगा के भगवान को मारने आई और भगवान ने इसको ये गति दी इससे चंदन की फुस्बू निकल रही है बड़े भगवान ऐसे ही है एक संद कहते हैं बया जिसके नाम लेने से लोग तर जाते हैं बहुसा अगर पार कर जाते हैं जिसकी च्छाती पर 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 परमात्मा संद रहे होगे अरे उसको ये गति नहीं मिलेगी इसलिए पूचना को ये गति दी है कि यस्यस्मर नमास्ते ना जन्म संसार बंदना विमुच्चती नमस्तस में बिष्णवी प्रभविष्णवी मेरे परमात्मा अरे उसको ऐसी गति नहीं देंगे जिसका नाम लेने से लोग तर जाते हैं उस परमात्मा का ने जिसका अस्तन पान किया होगा उसको ये गति मिलने ही है इसलिए मेरे परमात्मा का मुड़े सुभाव भी बहुल सुनने रहे और जब सुना कि मेरी भरमात्रगा सुभाव भी अच्छा है क्योंना मैं बस बगबान के बारे में जानू और ऐसा सोच करके सुकदेव जी तुरन तुम शिस्टों के पास तरे गए अज शिस्टों से पूछा भया इसके बारे में क्या मुझे कुछ सुनने को मिल सकता है और शिस्टों यही चाहते थे ना बिलिभ्यास ने कहा था कि उनको सुनाना आकर्षित हो जाए और उनको मेरे पास ले जाना शिस्टों ने कहा सुकदेव दी यह जो स्लोक है ना यह भागवत के हैं और भागवत ने तो नम ना बताया हमने आपको दो स्लोकों का उसमें ऐसे ऐसे अठारा हजार श्लोक हैं और वो तुम्हारे पिता विदभ्यास जी के पास हैं चलो उनका पान करने उनको सुनने के लिए चलो और यहां से सुकदेव जी को ले गए हैं बोरियत्यकदेव जी महाराजी की बीदभ्यास भगवान की और बोला अब रिष्चों ने पूछा सौनका दिन सुच्जी से पूछा है सुच्जी आपने यह तो पता दिया कि भगवान जो सुकदेव जी हैं वो कथा को सुनने के लिए चलेगे भागवत को पाइने के लिए चलेगे पर भया इस भागवत का प्यारम कैसे हुआ भागवत सुनू कहां से हुई है मुले यदा मृधे को रबसन जयाना बीरे श्रतो बीर गतिं गतेशू ग्रपो जराविद्य गजाभी मरिशो भग्रहो रुजंड़े जितरास्ट पुत्रे यदा मृधे को रबसन जयाना मृध ज़ापर समाप्थिका समय था और उस समय ज़ापर समाप्थिका जब समय था ठीक उसी समय महाभारब का युद्ध हुआ था इस भागवत का प्थारं हुआ है यहाँ समय कता का जब महाभारब का युद्ध हुआ महाभारब के उद्ध में भीम ने दुर्योधन के जग्हाय दोड़ दी और जग्हाय तुटा हुआ दुर्योधन अपने अंतिम जिन गिन रहा है अंतिम जिन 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 आज मुझे याद आ रहा है अगर तुम मुझे सेनापती बना देता ना तो मैं कुछ कर पाता एक नहीं पाचों पंड़ों के सिरकाट के लिए आता गोल किया सूत रहा है अस्वत्थामा ने कहा मित्रुट अस्वत्थामा मुझे बड़ा पस्चाताब है बड़ा सोत रहाँ कि इतना बड़ा इत हुआ अरे मेरे सो भाई मारें गए एक अंतिम मैं बचा हुआ हूँ हम सो भाई थे उन में से सब मर चुके हैं और पांडो मुझे पांडो पांच थे और पांच में से किसी का बाद बागा नहीं हुआ सब कुसन है अरे मेरे मन में बड़ी प्रीडा हो रही है इस मेरी मनो कामना को कोई पूर्ण कर देता दुर्योधन अपने मन की ब्यथा सुना रहा है अस्वत्थामाने का मिक्त्रो निश्चिंत रहे मैं उन पांचों पांडो की गरद में काट कर तेरे संभुख लेऊंगा तेरा अंतिम जो इच्छा है ना मैं पूरी करूंगा और यहां से चल दिया सुन्थामा के निश्चिंत रहे मैं काट कर लाँँगा और जैसे यहां से गया आज पांडवों के सिविर में पहुंच गया है तो सत्थामा तब तक भगवान ने पांडवों से कहा पांडवों भया हमने इतना बड़ा युट जीता है ऐसा करते हैं कुछ फुची तो मना लें और यहां से चल दुए बड़े बड़े प्रबो कहां चलना है और सब के सब पांडवों वहां से सिविर से उठकर के आज यमना तट की ओर चलेगे हैं कि वहां पर कुछ बाते करेंगे नीद वैसे भी नहीं आ रही है और उनके बच्चों ने सोचा इनको नीद नहीं आ रही है इन बुद्दों को नीद नहीं आती हमको तो सोने दो और पांचों बच्चे पांड़ों के पांचों पुत्र आज यहां पर अपने अपने पिताओं की सायों उपर सोने के लिए चले गए पांड़ों उठकर चले गए और अस्था मारात्वी में यहां पहुंच गया है सिबिर में और जैसे ही सिबिर में पहुंचा चुपचाप सा देखा उज खोर अंदकार में खड़ बाहर निकाली म्यां से और पांचों सुत्रों के कटे सिर लेकर के पोठली में बांद कर वापस दोड़ता हुआ सुत्र दुर्योधन पास पहुंच गया है दुर्योधन बड़ा क्फुस हो गया इस दुर्योधन को साप लगा था कहे दुर्योधन तेरी मुत्य उस दिन होगी जिस दिन तुझे एक बार बहुत बड़ी खुशी मिलेगी और दुबारा तुझे तुख मिलेगा उसी दिन तेरी मुत्य हो जाएगी बड़ा प्रसंद हो गया दुर्योधन अब बुरा मेरे पास सबसे पहले अर्जिन का फिर दे जैसे ही अस्वत्थामा ने पकड़ाया उचिला पड़ा दुर्योधन है जुष्ट अस्वत्थामा तुने ये क्या कर दिया अरे जुष्ट तुमने मेरे बंज का नास कर दिया तुने मेरे बंज को ही मुचा दिया अरे दुष्ट ये मेरे भाई नहीं उनके पुत्र थे इनोंने मेरा क्या बिगड़ा था अरे थे तो मेरे भाईयों के पुत्र अरे तुने मेरे बंस में कोई पानी देने वाला नहीं रखा अरे मेरे भाजियों के पत्र भी रहते थे ना तो दुस्च कोई तरपन देता उस समें एक बंस को नहीं एकी चास्कत को नहीं जाता अभूता गोतिनो स्मटा तेपि बंत मया दप्तम हम तरपन देते हैं ना उस समय दामन मंद्र से तरपन देते हैं कि एक एक चास्कत को ले जाता इस कुल में जो भी पैदा हुई है अरे जिनको कोई पानी देने वाला नहीं है जिनके निमत्थ किसी ने जलान जली नहीं दी है उन सब को हम याद करते हैं अब पूत्रहा जिनके संतान नहीं है गोत्यनोस प्रतहा इस गोत्र में जो पैदा हुए है उन सब को जलान जली देते हैं ए जुस्च अरे मेरे भाईयों के पुत्र रहते जीवित रहते तो मुझे कम से कम जलान जली तो देते कि पिच्रबं से मृता ये चव मात्रबं से चई पृता गुरूश शुर बंधूना इकीची चंद मी पृता अरे मेरे कुल में अगर ऐसे ये जीवित रह जाते तो तो तुने क्या कर दिया बहुत धुक हुआ दुर्योजन को और उसका भी प्रान संत हो गए और अब अस्वत्ता मा समझ गया मैंने तो बहुत दुस्क्रत्य कर दिया है यहां से वापस गया भागता हुआ कि अब अगर पांडव जीवित हैं तो वो मुझे नहीं छोड़ेंगे अब पांडव मुझे जीवित नहीं छोड़ेंगे और यहां से भागा है और जैसे ही यहां से भगा वहां द्रोपदी सुबह के समय उन्हें पुत्रों के सिवर में पांचार के सिवर में आ गई और जैसे ही वाद सिवर में आई है संपून कक्ष एक करण चीतकार से गुण उठा कि माता से सुना मुझे नमीं सुताना निशम या घोरम परितक प्यमाना द्रोपदी दर्मडास सिर्फ इतना ही बोल पाए वहां से रख की धाराएं बहरी हैं और मूर्शित्थो करके ज्रोपदी जिर पड़ी वहां से सारे पांडों भाग पड़े कि क्या हो गया अभी तो महाबाद का समाप्तु आ है और बिजय की बेला में कर्म कंदन सारे पांडों ज्रोपदी कक्ष की और दोड़ पड़े तखने बिलारक द्रस्यों पांचों पत्रों के कटे सिर कटे धर और जिर ने पतिग्या कर दी आज जिस भी दुस्रे हमारे बच्चों की हत्या की है मैं उसे जीवित नहीं छोड़ूँगा कि तजा सुचस्ते प्रभजामी बच्चे दे जो पड़ी तु उसके रख्ट से स्नान करना तेरी ज्वारा सांथ मैं करूंगा और उस दुस्र का सिर्र तेरे कदमों में जाल दूंगा उसकर पहे रखकर दुस्नान करना द्रोपदी और यहां से अपना गांड़ी अर्जन ने उठाया और सोचने लग गया कि इस दुस्रत्र को करने के लिए अस्वत्थामा के अलावा और बचाई कौन था अपने अस्वत्था पहुचते भी मैं आज इस दुस्च को तुमारे चर्णों में डास दूंगा और ऐसा करता हुआ भाग चला जैसे ही अस्वत्थामा ने अर्जन को पीछे आते देखा सोचा क्या करूँ और वो कुछ नहीं इसको ब्रह्मास्त को भेंगना जानता था ब्रह्मास्त चला दिया और ब्रह्मास्त सीदे अर्जन की ओर आपरा अर जो सोचने रगा क्या होगा ये तो भेंकर ज्वाला मेरी उरा रही है इसका समाधान कैसे करो बगवान कस्ट से कहा हे जनार्दान ने रच्छा करो ही पून प्रशोतम जनार्दा जगन नाथ जगत कते जे जे विभो अच्छत हरे मंगल पते माया पते जैसे सुराओ चक्रधारी सक्र का आधार है ये चक्रपांगी हरी हमारा सब तुमी परिभार है ही जनार्दान ही अनारयान ही जगत रख्षत कष्ञ मुझे बचा लूथ यह क्या हो रहा है कहा है अर्जन अठ जे बिया यह भी माम्मांस्त है और ब्रमा स्ने नहीं मिटे गा बड़े बिसमां चलाए और अब ब्रमास्त से चलाया आरजुन ने तो ब्रह्मास्ट ने ब्रह्मास्ट को काटा और जैसे सांत हुआ, वैसे नर्दिल चला गया है अस्वत्तामा के और उसको पकड़ दिया है, अब पकड़ करके बांग दिया है रस्वियों में, और घसीरता हुआ लारा है, किस ने कहा अरे दुस्त को मार दे ही प कर अरजन ने कहा नहीं प्रबो मैंने दुरोपदी को आस्वासन दिया है कि तुम उस दुस्ट के पैर पर उसके रख्ट से स्मान करना उसकी व्यला भी तो सांत होनी चाहिए और उसको गस्युक्ता हुआ सीधा ले जा रहा है दुरोपदी के सिविर में और जैसे ही दुरोपदी ने अलाते हुए देखा ब्राम्मन पुत्र स्वत्था मा को हाथ जोड़कर प्रणाम करते हुए बोली प्राइनाथ इन्हें छमादान कीजिए जोपदी गुरुदे कंग से अस्वत्था मा को हाथ जोड़कर प्रणाम करते हैं बोली आध्या पुत्र जिनसे आपने विद्ध कौसल के विज्जा प्राप्ति की एबुनी फुज गुरुदेव के पुत्र हैं और स्वाइश भगवान जोन अप्रजार उपेन बरतते हैं और वो हमारे गुरुदेव आज जीवित नहीं है पर उनके पुत्र के रूपे हमारे संभुख हैं वही जीवित हैं वो तुमारे गुरुदेव हैं जो तुमारे गुरु ने जो बिज्जा अपने पुत्र को नहीं दी वो तुम ही दी और आज तुम गुरुपत्र को इस प भगवान ऐसों को हिसों साध्याद दिन लखते हैं कि बाम सभावा क्रपया है नमाम चर्ण भगवान इसी लिए द्रोपदी को इता प्रेंप करते हैं हाथ जोड़कर पनाम करते हुए और उनको बोली कि वाच चास हंत्यस्य बंदे नाम ने नम सती मुच्यता मुच्यता मेश ब्राह्मनों नित्रांगरों वाच चास हंत्यस्य अरे इंडो छोड़ दो छोड़ दो ये ब्राह्मन पत्र हैं बड़े द्रोपदी तुम क्या कह रही हो बड़े ये ये ब्राह्मन पत्र हैं मेरे घर में दामन का अपमान न करो बड़े आज जैसे पित्रब्योग में मैं मा हूँ और जानती हूँ कि आज जैसे पित्रब्योग में मैं करप रही हूँ न अरे इनकी माता करपी बे पित्रब्योग में न जाने क्या कर बैठे अरे मैं किसी को सुक न दे सकूँ, किसी के दुख का कारण तो न बनू मैं आज इनकी मा करपी के बारे में सोच रही हूँ कि हमारे गुरुदेव कि जब मिलपी हुई तो इनकी माता सिर्फ इस पुत्र के कारण जीवित है और आज अगर इसको तुम मार दोगी ना तो न जाने वो गुरु माता क्या कर बैठे इसलिए इन्हें छोड़ दो, आप इन्हें मार नहीं सकते मेरे आंगर में कदाच्या, ब्रामना का अफ्मान न करो अस्वत्थामा भी सोचने लग गए कि द्रौपदी जो लोग तेरी प्रसंसा करते हैं ऐसे इस नहीं करते बगवान भी सोचने लग गए द्रौपदी क्या कहरी हैं अब सब लोग धर्म संकट में पड़ गए अर्जन ने कहा मैं क्या करूँ अब भीम ने कहा अर्जन तेरे बसका इसको मानना नहीं है न तुम मेरे हवाले इसको कर दे मैं इसे जीवित नहीं छोड़ूँगा जर्मराज युदिस्ट्री भी जोपदी के पक्ष में हो गए और अर्जन को धर्म संकट हो गया क्या करूँ जोपदी कह रहे हैं इसको मानना मत और और भीम कह रहे हैं कि इसको छोड़ना मत चा करूँ भगवान के सरन में गये प्रभूभ क्या करूँ इस धर्म संकट से हमें उबार ये भगवान ने का अर्जन में लोत करना चाहिए लिएर हिनाराया को किसी अर्जुन को संकट हो गया, अर्जुन ने कहा कोई इसको मारेगा नहीं, अब जब भीम मारने को आया ना, तो इसमें को बड़े भाइया, आप इस वर हाथ नहीं लगा सकते, क्योंकि सास्त्र ये कहते हैं, और नारायंग ये कह रहे हैं, और मैं इसको मारने नहीं दुनगा, क क्या करें आरे बगवान ने गार्जन रुख जा एक बात और कई है सास्थ्र ने क्या कहा? मुझे आत्यताई बधा अरहना बोले आत्यताई को छोना नहीं चाहिए जो बच्चों का ब्रामनों का गायों का जो हत्यारा उसे छोना भी नहीं चाहिए बड़े वाप्रभू अच्छा नियाए दिया बड़े ब्रामन को मानना नहीं चाहिए और अध्थाई को छोड़ना नहीं चाहिए अब क्या करूँ बड़े बया निरने लिना तुम्हारा काम है बुद्धी तुम्हारे पास है अरजिंस ने सोच लिया क्या करूँ बड़े किसी का अफ्मान कर लो नो बहुत बड़ा कोई सम्मानित बगते हो उसको अफ्मान अगर कर दिया उसकी मौत हो जाती है बड़े सम्माविचिक है अपने सिलाहू मरने को टिशंदारू दाहू रामायम कहते है कि लिभी तो मरना दे दाहिनों 50 केवल उसम तूशेक्वल यासा हो अरे मैं मरने से नहीं ड़ता मैं ड़ता हूँ तो अफ्मान से ड़ता हूँ हमारी यां पहले भूलते थे ना कि इसका अरफ भीकृक्श जीन सेividad बड़ो इसका अरफ भी यह है कि आदमे अफमानिक नहीं होना चाहिए जिवन में उसकी कीर्टी होनी चाहिए उसका यस होना चाहिए उसका मान होना चाहिए उसके लिए तो आदमें जीता है